Hi everyone, this is me Ali Mirza. Welcome back to our channel laptop repair now. आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं डेल लैपटॉप के बारे में, जिसका मॉडल नंबर है डेल इंस्पिरॉन फिफ्टीन ट्रिपल फाइव एट सीरीज़ का ये और ट्रिपल फाइव नाइन सीरीज़ का ये लैपटॉप है। आज इस लैपटॉप में हम जो है सो S S D and thermal paste change करने वाले हैं। इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं आपको इसको ओपन करके भी बता दूंगा इधर से। यह ट्रिपल फाइव नाइन मॉडल का सीरीज़ का ये है, ये लैपटॉप डेल सीरीज़ का है ये। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसका बैटरी रिमूव कर लेंगे इधर से। इसके बाद हम वन बाय वन करके इसके पूरे स्क्रूज रिमूव करेंगे। इधर से हम इसका कीबोर्ड भी निकाल देंगे इधर से। जैसा कि यहाँ से हमने इसका कीबोर्ड निकाल दिया, अभी हम इसका स्ट्रिप भी निकाल देंगे। जब आप इसका स्ट्रिप निकाल दिए वहाँ से जो है सो आपको यहाँ पर लॉक्स रहेंगे और इसके स्क्रूज रहेंगे, वो भी निकाल देना रहेगा आपको टच पैड के। ये वन बाय वन करके हम इसके पूरे स्क्रूज निकाल रहे हैं कीपैड के नीचे के। इसके बाद हम ये पैनल को डाउन करेंगे, फिर बैक साइड में आएंगे इसके स्क्रूज निकालने के लिए पूरे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए, कमेंट्स करिए, शेयर करिए जितना हो सका, और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। अभी हम इसका डीवीडी निकाल रहे हैं इधर से। इसका डीवीडी हमने निकाल दिया है। अभी हम इसका पैनल ओपन करेंगे इधर से। थोड़ा पैनल आपको हलो हलो करके पूरा पैनल ओपन करने का है। अभी हमने इसका पैनल ऑलमोस्ट ओपन कर दिया है। अभी हम इसका फ्लैप डाउन कर देंगे इधर से। फ्लैप डाउन करके जो है सो हम इसका ओपन करेंगे इधर से, थोड़ा प्रेस करते हुए, पुश करते हुए इसको अप साइड में। ये हमारा निकल चुका है पैनल। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये रहा इसका हार्ड ड्राइव, ये रहा रैम, ये इसका पूरा स्ट्रक्चर है लैपटॉप का अंदर का मदरबोर्ड का। अभी हम इसका फ़ैन क्लीन कर रहे हैं इधर से। उसके बाद करेंगे हम इसका पूरा जनरल सर्विस। अभी हम इसका हार्ड ड्राइव का कनेक्टर निकालेंगे सबसे पहले इधर से। हार्ड ड्राइव का कनेक्टर हमने निकाल दिया है, वापस से लॉक कर देंगे। उसके बाद हम हार्ड डिस्क के स्क्रूज वन बाय वन करके इसके फोर स्क्रूज रहेंगे, हम इसके फोर स्क्रूज निकाल देंगे पूरे। ये हमने इसके स्क्रूज निकाल दिए हैं। अभी हम इसका हार्ड ड्राइव रिमूव करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, अभी हम इसका करने वाले हैं thermal paste चेंज। ये रहा हमारा टू फिफ्टी सिक्स जी बी का SSD. अभी हम इसको ओपन करेंगे।
Two fifty six G B AARVEX का ये हार्ड ड्राइव है, हम आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक शेयर कर देंगे। जब भी आप इसका SSD या हार्ड ड्राइव चेंज कर रहे हैं तो जो पोजीशन से निकाल रहे हैं वही पोजीशन पे आपको लगाना रहेगा। अभी हम इसका वन बाय वन करके हार्ड डिस्क के केसिंग के स्क्रूस निकालेंगे। ये चार के चार इसके स्क्रूस निकल गए हैं। अभी हम इसका हार्ड ड्राइव रिमूव करेंगे। सेम कंडीशन से हार्ड ड्राइव रिमूव करेंगे, फिर सेम कंडीशन से इसका हार्ड ड्राइव यहाँ पर फिक्स कर देंगे। इसके बाद हम इसके स्क्रूस लगाएंगे। ये हमारा लास्ट स्क्रू भी हो चुका है, फिर भी हम एक बार क्रॉस चेक कर ले रहे हैं, हमारा हो चुका है। अभी हम इसका हार्ड ड्राइव वापस से फिक्स कर देंगे। अभी हम इसका पहले हार्ड डिस्क का कनेक्टर लगा दे रहे हैं इधर से, ये हमने लगा दिया है। अभी हम इसका लॉक करेंगे इधर से। देख सकते हैं जब भी आप इसे हार्ड डिस्क कनेक्टर लगा रहे हैं तो प्रॉपर लगा के आपको लॉक कंपलसरी करना रहेगा यहाँ पर। उसके बाद आप हार्ड डिस्क के स्क्रूस लगा दीजिए। कभी भी आधा आधा काम मत करिए, हार्ड डिस्क ओपन करके भी रख दे रहे हैं, उसके बाद आप thermal paste भी कर रहे हैं तो आप वहाँ पर कंफ्यूज हो जाएंगे कौन सी चीज़ कहाँ पर लगाने का है करके। तो फुल वर्क करिए, जो भी आप वर्क कर रहे हैं वन बाय वन करिए। उसके बाद हम उसको ओपन करेंगे इसके हीट सिंक के स्क्रूस, यहाँ पे हम लगाएंगे इसका thermal paste. अभी देखते हैं इसमें कितना पेस्ट ड्राई हो चुका है इसका। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका पूरा ड्राई हो चुका है। देखिए पेस्ट इसका यहाँ पर भी हीट सिंक से भी ख़राब हो चुका है। अभी हम इसका पेस्ट को रिमूव करेंगे। प्रीवियस का जो ख़राब हो चुका है पेस्ट देख सकते हैं ये निकल नहीं रहा है, बहुत हार्ड हो चुका है। इसके बाद हम इसका प्रोसेसर का भी क्लीन कर देंगे इधर से। फिर ग्राफिक कार्ड पे भी अगर रहा तो कुछ भी पेस्ट वेस्ट हम वहाँ का भी क्लीन कर देंगे। अभी हम इसमें अप्लाई कर रहे हैं thermal paste. जैसा कि आप देख सकते हैं हम इस thermal paste का भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वहां से क्लिक करके भी बाई कर सकते हैं, ना तो नियर बाई शॉप से भी आप परचेस कर सकते हैं। अभी हमने ये लगा दिया है, अभी हम इसको वापस से फिक्स करेंगे। वन बाय वन आपको इसको स्क्रूस लगाने का है। आपको यहाँ पे हमारे स्क्रूस हो चुके हैं। अभी हम इसका बेस फिक्स कर रहे हैं। तो अब जब हिंजेस के साइड से हम लगाएंगे बेस कवर को, यह ये रहा हार्ड ड्राइव का कनेक्टर। तो सबसे पहले हम हार्ड ड्राइव के कनेक्टर को इधर से लगाएंगे। अंदर से यहाँ पर आप पैनल में होल दिख रहा है, वहाँ होल में आपको डालना रहेगा, तो आपको टॉप एंड साइड से आपको इजीली फिक्स कर पाएंगे। अभी हम इसका पैनल को रखते हैं, लॉक करते हैं पूरा पैनल वापस से। ये हमारा पैनल फिक्स हो रहा है।
वहाँ से एक बार चेक करते हुए आप जो है सो पूरा फिक्स करिए लॉकिंग सिस्टम, क्यों मतलब पैनल प्रॉपरली फिक्स होना पड़ेगा, नहीं तो आपको ट्रबल करेगा वहाँ पर। अभी ये पैनल के लॉकिंग हो रहा है। अभी हम इसके स्क्रूज फिक्स करेंगे वापस से। अभी हम इसके स्क्रूज फिक्स कर रहे हैं वन बाय वन करके, पूरे स्क्रूज इसके फिक्स कर देंगे बॉटम कवर के, जो नीचे साइड से रहेंगे पूरे बॉडी अटैचमेंट के लिए, touch pad and base cover के लिए। ये हमारे ऑलमोस्ट बैक साइड के स्क्रूज ख़त्म पे है, फिक्स कर दिए हमने पूरे। यहाँ पर डीवीडी करने का भी रहेगा, छोटे छोटे स्क्रूज रहेंगे, आपको वो भी लगा देने का है। फिर आपको यहाँ पे डीवीडी के नीचे, बैटरी के नीचे भी रहेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं वो कनेक्टर यहाँ पर लगाना रहेगा। अभी हम यहाँ पर कनेक्टर इसका लगा दिए हैं। अभी सेकेंडरी इसके बचे हैं यहाँ के स्क्रूज जो हमने फर्स्ट निकाले थे यहाँ के स्क्रूज, अभी वापस से हम वो स्क्रूज लगा रहे हैं। अभी इसके ऑलमोस्ट स्क्रूज लग चुके हैं। उसके बाद हम लगाएंगे इसका कीबोर्ड। अभी हमने इसका कीबोर्ड ले लिया है। अभी हम ये लगा रहे हैं कनेक्टर में कीबोर्ड। यहाँ पर हम कनेक्टर में प्रॉपरली इसको फिक्स करे बाद से लॉक कर देंगे। इसके बाद हम इसका कीबोर्ड में लॉकिंग में सेटअप करके इसका प्रेस कर देंगे। ये लॉक हो गया है कीबोर्ड भी। अभी हम नॉर्मली इसको ब्रश भी कर देंगे जो अंदर से डस्ट निकला था। वापस से हम इसका फ्लैप डाउन करते हैं। इसका अब हम लगाएंगे डीवीडी। फिर इसका डीवीडी का एक स्क्रू रहेगा, हम वो स्क्रू भी लगा देंगे। फिर बैक साइड से इसका बैटरी भी लगा देंगे। अभी हम ये लैपटॉप को ऑन करेंगे। इसमें बायस में जाएंगे, डेल का बायस का की रहेगा F2 करके। अभी आप देख सकते हैं ये बायस में आ गया है। अभी अब मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा, यहाँ पर आपको शो कर रहा है, देखिए 128 GB का SSD जो हमने इसमें फिक्स कर दिया है। इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए, कमेंट्स करिए, शेयर करिए जितना हो सका।